नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों मैं हूं advocate manjeet त्रिपाठी। दोस्तों पर्सनल लोन मत दीजिए, कुछ भी नहीं होगा, बैंक आपका कुछ भी नहीं कर पाएगा। जितने लोगों ने भी पर्सनल लोन लिया है और जितने लोगों ने अनसिक्योर लोन लिया है वो तो झूठ मूठ का डरते हैं कि बैंक उनको जेल भेज देगी, बैंक उनके खिलाफ कोई केस फाइल कर देगी। ऐसा कुछ भी नहीं होता दोस्तों। आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिन्होंने अनसिक्योर लोन लिया है, यानी कि जो पर्सनल लोन होते हैं, यानी कि अब उस पर्सनल लोन को चुकाने की ज़रूरत नहीं है। ऐसा मैं नहीं कह रहा, ऐसा मेरे चैनल पे कुछ लोग आ करके कुछ लोगों को सजेशन देते हैं। मैं आपको एक स्क्रीनशॉट दिखाऊंगा। बहुत सारे ऐसे लोग दूसरे लोगों को एडवाइस देते हैं। आप लोगों ने थंबनेल में भी देखा ही होगा कि मैंने यही थंबनेल लिखा हुआ है कि अनसिक्योर लोन अब देने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों ये वीडियो मुझे आज क्यों बनाना पड़ रहा है, इसके पीछे का रीज़न ये है कि जब मैंने अपने कमेंट्स को देखे तो कुछ लोगों ने मुझसे पूछा था कि सर मैंने अनसिक्योर लोन लिया है, पर्सनल लोन लिया है और बैंक वाले मुझे परेशान कर रहे हैं, तो हम क्या करें। मेरे जवाब देने से पहले ही बहुत सारे लोगों ने उनको एडवाइस दे दिया था। उसमें से कुछ लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने कहा था कि भाई आप टेंशन मत लीजिए, अनसिक्योर लोन पे कुछ नहीं होता है, बैंक कुछ नहीं कर सकती हैं और बैंक कुछ भी नहीं उखाड़ सकती हैं। तो पूरा मामला क्या है और किस प्रकार से लोग भ्रमित हैं अनसिक्योर लोन के पेमेंट को लेकर के, आज इसी पे हम लोग चर्चा करेंगे। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो आपके काम की होगी, आपको बहुत ही नॉलेज मिलेगी। और यदि आपने भी अनसिक्योर लोन लिया है, पर्सनल लोन लिया है या फिर एजुकेशन लोन लिया है, तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही काम की है। तो चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन दबा के ऑल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी इस चैनल पे कोई वीडियो अपलोड हो तो उसके नोटिफिकेशन की जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए दोस्तों, अब देर नहीं करते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों ये वीडियो बनाने के लिए मुझे इसलिए मजबूर होना पड़ा कि बहुत सारे लोग जो पर्सनल लोन लिए हैं वो परेशान रहते हैं बैंकों के रिकवरी एजेंटों के माध्यम से। आपको पता है कि अनसिक्योर लोन का जो इंटरेस्ट होता है वो काफ़ी हाई होता है, वह काफ़ी ज़्यादा होता है और उसमें आपको परेशानियां होती हैं, क्योंकि अनसिक्योर लोन के लिए किसी प्रकार की सिक्योरिटी देने की ज़रूरत तो नहीं होती है, यानी कोई मॉर्गेज करने की प्रॉपर्टी आपको ज़रूरत नहीं होती कि आप अपनी संपत्ति को बंधक रखें तभी आपको पर्सनल लोन या फिर अनसिक्योर लोन मिलेगा। लेकिन कभी-कभी कुछ बैंक्स आपसे एडवांस में कोई ब्लैंक चेक ले लेते हैं। अब प्रॉब्लम आपको यहीं पे होती है। जो लोग कहते हैं कि अनसिक्योर लोन पे मत करिए, बैंक कुछ नहीं कर पाएगा, तो मैं उन लोगों को साफ कह देना चाहता हूं कि एक आप मोबाइल फ़ोन होम क्रेडिट से फाइनेंस करके देख लीजिए और आप उसकी एक ईएमआई पे मत करिए। उसके बाद देखिए रिकवरी एजेंटों के कॉल और उनकी गालियां और उनकी धमकियां, वो इवन उनके रिकवरी एजेंट अपने आपके घर तक चले आते हैं और अकेले नहीं आते हैं, वो 10-15 बंदों को लेकर के आते हैं। आज का जो सिचुएशन है वो बहुत ही ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो गया है। पहले के लोग अनसिक्योर लोन नहीं पे करते थे तो हो सकता था कि उसमें सेटलमेंट हो जाते थे, लेकिन अब सीधे सीधे चेक बाउंस के मुकदमे उसमें लगाने शुरू कर दे रहे हैं बैंक। अब देखिए चेक बाउंस का मुकदमा होगा तो क्या होगा? देखिए सीधे सीधे बैंक आपके ऊपर चार सौ बीसी का भी मुकदमा कर सकती है, धोखाधड़ी का भी कर सकती है। मान लीजिए कि आपने कोई पर्सनल लोन लिया है और चार चेक आपने ब्लैंक बैंक को दिया है और उस डेट में आपके पास पैसा नहीं होगा जिस डेट को बैंक उस चेक को लगाएगी। अब बैंक आपके ऊपर एक सौ अड़तीस एन आई ए एक्ट के अंतर्गत तो कार्रवाई करेगी करेगी। दूसरी बात यह है कि वो चार सौ बीसी का मुकदमा भी कर देगी कि आपने धोखाधड़ी करी है, कि आपके अकाउंट में बैलेंस नहीं है और आपने बैंक को गुमराह किया है। तो जो लोग कहते हैं कि पर्सनल लोन नहीं चुकाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगा, दूसरों को सलाह देते हैं, उनके ऊपर खुद पे आएगी तो वो समझ में आ जाएगा। पर्सनल लोन हो चाहे सिक्योर लोन हो, लोन किसी भी प्रकार का हो, जैसा कि मैंने आपको बताया है कि एक छोटा सा मोबाइल होम क्रेडिट से फाइनेंस करके देख लीजिए और यदि आप उसका एक भी ईएमआई पे नहीं करते हैं, उसके बाद रिकवरी एजेंटों को आप एक दिन झेल लीजिए तो मैं मान जाऊंगा। दूसरों को सलाह देना बहुत ही आसान है कि आपके साथ कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा। क्या नहीं होगा आपके साथ, क्या क्या हो सकता है पर्सनल लोन नहीं चुकाने पे? सबसे पहली बात तो यह है कि चेक बाउंस का मुकदमा हो जाएगा एक सौ अड़तीस में एनआईए में। दूसरी बात है कि धोखाधड़ी का मुकदमा भी बैंक आपके साथ कर सकती है। तीसरी बात यह है कि आपका सिविल स्कोर एकदम खराब हो जाएगा। चौथी बात यह है कि जब आपको सिविल स्कोर खराब हो जाएगा तो आपको लोन कहीं नहीं मिलेगा। पांचवी बात यह है कि आप इतने परेशान हो जाएंगे रिकवरी एजेंटों के माध्यम से, वो आपके घर पे आकर के इतना आपको परेशान कर देंगे और आपके आस पड़ोस, आपके जो भी नेबर हैं आपके सोसाइटी में, वो आपकी इतनी बेइज्जती कर देंगे। तो जो लोग दूसरों को सलाह देते हैं वो कृपया सलाह न दें। प्लीज़ आप ऐसे लोगों के बहकावे में मत आएँ जो कहते हैं कि पर्सनल लोन को चुकाने में आपने अगर कोई देरी की तो कुछ नहीं होगा। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये आपका लोन है, आपकी लाइबिलिटी है, आपके हित के लिए मैं कह रहा हूँ। ये वीडियो मैं नहीं बनाता, लेकिन इस वीडियो को बनाने का उद्देश्य मेरा यही है कि जो मेरे चैनल पे आकर के दूसरे लोगों को सजेशंस देते हैं और वो बंदा उनके सजेशंस को मान करके चुपचाप घर में बैठ जाता है तो उसके लिए प्रॉब्लम होगी।
पर्सनल लोन नहीं चुकाने पे बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती है भाई लोग, इसीलिए आप अपने पर्सनल लोन को सेटल कर लें बैंक के साथ बात करके या फिर लोक अदालत में, लेकिन इसको जस का तस न छोड़ें, नहीं तो इसमें आपका इंटरेस्ट तो बढ़ता ही जाएगा, आपके लिए एक फाइनेंशियल प्रॉब्लम क्रिएट करेगा ही करेगा, साथ ही साथ बैंकों का प्रेशर आपके ऊपर आए दिन बना रहेगा। और हो सकता है कि बैंक आपको 138 के अंतर्गत मुकदमा अगर फाइल कर देती है चेक बाउंस की, तो इसमें दो साल की सज़ा भी हो सकती है। देखिए, चेक बाउंस के मुकदमे इस समय बहुत ही तेज़ी से एंटरटेन किए जा रहे हैं और बहुत ही तेज़ी से न्यायालय इस पर निर्णय भी दे रहे हैं, तो आप इसमें थोड़ा सा भी चूक मत करिए और किसी की बातों में मत आइए। तो दोस्तों, जानकारी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जाकर एक कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट ज़रूर प्रदान करिएगा। Thank you so much. जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।